Hello, this is Harish Khairnar and I welcome you all to Utkarsh classes. And the big news of the moment is कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने का ऐलान कर दिया है। हम लोग तीनों कृषि कानूनों के बारे में जानेंगे कि क्या कहते हैं तीनों कृषि कानून और उनके खिलाफ इतना आंदोलन क्यों हो रहा था, इतना एजिटेशन क्यों हो रहा था, उसके बारे में एक शॉर्ट में बात करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट तो है, आप अगर कृषि कानूनों के बारे में जानेंगे तो आपको अपने आप पता चल जाएगा कि एजिटेशन की वजह क्या हो सकती है। इनके लिए सबसे ज्यादा एजिटेशन उठ के आया है पंजाब, हरियाणा, इन राज्यों से। यूपी और बिहार के कुछ फार्मर्स ने इसको सपोर्ट भी किया, विपक्ष ने भी इस चीज को लेकर खूब सारा हंगामा मचाया। तो इन चीजों को लेकर इतना एजिटेशन चलते हुए आखिरकार मोदी जी ने जब आज सुबह ऐलान किया तब उन्होंने कहा कि कहीं ना कहीं हमारे तपस्या में कमी रह गई होगी, जिस वजह से हम लोग इन कृषि कानूनों को लोगों तक अच्छे तरीके से पहुंचाने में कि किस तरीके से ये उनके फायदे के लिए है, ये उनको कन्वे करने में शायद हमें कोई कमी रह गई होगी। तो ये तीन कृषि कानून क्या कहते हैं, सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं। तो इन तीन कृषि कानूनों में से सबसे पहला कानून था the farmers produce trade and commerce promotion and facilitation bill 2020। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये तीनों कृषि कानून जिस दिन पारित किए गए थे वो है 17 नवंबर 2020। तो एक साल पहले, ऑलमोस्ट एक साल पहले ये तीनों कृषि कानून पास कर दिए गए थे। अब हम बात कर रहे हैं पहले एक्ट या जो पहला बिल है उसके बारे में। तो जो यहां पे एक फ्री ट्रेड एंड कॉमर्स वाला सिस्टम जो है वो फार्मर को प्रोवाइड किया जा रहा था कि वो अपने तरीके से जिसको चाहे अपनी उपज बेच सकता है, किसी भी लाइसेंसधारी व्यापारी को, किसी भी लाइसेंस्ड होल्डिंग ट्रेडर को वो अपना जो उसका जो अनाज था, जो भी उसकी उपज थी वो बेच सकता था अपने राज्य में या किसी और राज्य में भी। इसके तहत जो भी मंडी टैक्स होता था, जो भी एपीएमसी जो टैक्स लेती थी उसको भी खत्म कर दिया गया था और एपीएमसी सिस्टम और जो बिचौलियों वाला सिस्टम है ये खत्म करने के लिए ये लॉ लाया गया है, ये सरकार का कहना था, जिनको फार्मर्स ने बहुत सारा एजिटेशन दिया, जिसके खिलाफ बहुत सारे आंदोलन हुए। उनमें ये सबसे बड़ी वजह थी कि फार्मर्स कह रहे थे कि हम लोग एपीएमसी में जब अपना माल बेचेंगे तो हमें जो एक एमएसपी होती है, उसका जो एक मिनिमम सपोर्ट प्राइस होता है, न्यूनतम समर्थन मूल्य मिलता है, वो मिलने की जो आशंका है वो कहीं ना कहीं खत्म होने के चांसेस लग रहे थे। दूसरा लॉ कहता है the farmers empowerment and protection agreement of price assurance and farm services bill. ये मेनली कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के बारे में बात कर रहा था। इसके तहत अगर कोई भी अपना अनाज, अपना कोई भी अपनी फसल, कोई भी फार्मर बेचना चाहे, कोई भी किसान देना चाहे, तो वो अपने हिसाब से उसका कॉन्ट्रैक्ट बना के पहले ही उसको अपने जो प्राइस चाहिए उसमें बेच सकता था। पर इसमें एक कैच ये था कि अगर इसके लिए जो क्रॉप बीमा होता है, जो भी अपना कोई उसके लिए पॉलिसी लेता है बीमा के लिए, उस जो I mean जो बीमा की पॉलिसी लेता है फसल के लिए, उसका जो प्राइस है वो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग साइन करने वाले कंपनी वालों को उसका जो पैसा मिलता वो उनके तरफ जाता, फार्मर को ये नहीं मिलता। तो ये बेसिक कुछ दिक्कतें थी जो इनके बीच में थी, जिसको लेके बहुत सारे राउंड ऑफ मीटिंग्स हुए दोनों पार्टीज में, सरकार जो केंद्र सरकार है उनके और जो भी यहाँ कुछ राज्य सरकारें थी जिन्होंने इसको अपोज किया था, सारे सीएम्स के साथ में पीएम ने मीटिंग करी थी। एज वेल एज यहाँ पे जो नरेंद्र सिंह तोमर है हमारे कृषि मंत्री है, उन्होंने काफी सारे जो कृषि ऑर्गेनाइजेशन थे उनसे मीटिंग करी थी। More than fifteen rounds of meeting were held, but इसके बाद भी कोई उससे वो निकल के नहीं आया। तो आज मोदी जी ने जब ऐलान किया तब उन्होंने, मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि किस तरीके से हम इस चीज को लोगों तक पहुंचाने में नाकामयाब रहे हैं, इस चीज की बात करी।
तीसरा लॉ कहता था the farmers produce trade and commerce promotion and facilitation bill. ये लॉ उसी के बारे में बात करता है कि किस तरीके से जो आवश्यक वस्तुएं हैं, जिसमें आपका खाद्यान्न तेल हो गया, दाल हो गई, या आपका जो कोई प्याज हो गया, ऐसा जो प्रोडक्ट है उनको असाधारण स्थिति छोड़ते हुए, इमरजेंसी जो भी आपका टाइमिंग है उसको छोड़ते हुए आप बाकी टाइम में जितना चाहे उतना स्टॉक कर सकते हैं। There was no stock limit kept, आप उसको कितना भी स्टॉक करिए कोई दिक्कत नहीं है। व्यापारियों के लिए लाया गया था in particular. So this would have cause chaos. ये भी एक चीज थी फार्मर्स के लिए कि जो उनको बहुत ज्यादा इसके खिलाफ कर रही थी, इन कानूनों के खिलाफ कर रही थी। तो ये तो हम डिटेल में देख चुके हैं कि इसके पहले भी हम लोग बहुत बार देख चुके हैं कि क्या यहाँ पे चल रहा था। बट एक साल बाद आज मोदी जी ने इस चीज को बोला है। बहुत सारे लोग इसको अलग अलग पॉलिटिकली मोटिवेटेड मूव बोल रहे हैं किसी भी तरीके से, बट जिस तरीके से ये प्रेजेंट किया गया मोदी जी द्वारा, उन्होंने सीधा सीधा कहा है कि आज गुरु नानक जयंती जो है तो उसके लिए पंजाब और हरियाणा के जो भी फार्मर्स हैं उनको मैं ये एज ए गिफ्ट प्रेजेंट कर रहा हूं, वो लोग अपने अपने घर जाए और आज जो ये प्रकाश पर्व है वो बहुत आनंद से मनाए। तो जो फार्मर्स इतने साल साल भर से वहां पर बैठे हुए थे, बहुत सारी डेथ्स भी इसके अंदर हो चुकी है। तो ये जो चीज़ें थी, बहुत सारे जो दिल्ली में जो हाईवेज थे, आपका नजफगढ़ वाला, ये जो सारे हाईवेज थे वहां पे जो प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी वो अभी कहीं ना कहीं सॉल्व होने का सामने हमें रास्ता दिखाई दे रहा है। और ये एक तरीके से अगर देखा जाए तो इसके पहले जो भी इसका इसके रिलेटेड जो भी न्यूज़ बन के आई है उसको हम देख सकते हैं कि कहीं ना कहीं उसका आसार हमें देखने को मिला है पब्लिक पे कि लोग आज फार्मर्स और ये एक हेल्दी डिस्कशन बन के आया है और एक हेल्दी स्टेप सरकार की तरफ से लिया गया है। तो हम लोग आगे आने वाले टाइम में और भी देख सकते हैं कि ये संवैधानिक प्रोसेस से हटेगा। आने वाला जो हमारा संवैधानिक प्रोसेस बोलेंगे, जैसे ये संवैधानिक प्रोसेस से पास हुआ था, पहले लोकसभा में गया, फिर राज्यसभा में गया, फिर प्रेसिडेंट से साइन होके फिर इसका एक्ट बन, ये जो प्रोसेस होती है इसी प्रोसेस से अगर देखा जाए तो वापस लेने वाला प्रोसेस भी इसी तरीके से वर्क करेगा। जो आने वाले टाइम में इस महीने के एंड में हमारा होने वाला जो विंटर सेशन है, जो हमारा आने वाला जो हम लोग बैठेंगे लोकसभा राज्यसभा का जो सेशन होगा पार्लियामेंट का, उसमें ये सारा आने वाले टाइम में मोदी जी ने कहा है कि हम लोग इसको वापस लेने की प्रक्रिया जो है वो पूरी कर देंगे। और this is a very good step if you see, so that we can discuss more. हम लोग आगे और डिस्कशंस करेंगे। जो फार्मर्स है जो इससे परेशान थे, भले एक तबका ही सही, जो भी परेशान था, हम उसको लेके उनको इस फ्लो में लाके कि उनके क्या रिकमेंडेशंस है उनको लेके इसको पहली बार जब एक बार जैसे कि कुछ बिल पास कराए गए थे जो आवाजी मतदान से, जो वॉइस वोटिंग से पास कराए गए थे, सो ऐसे किसी भी प्रोसेस को इन्वॉल्व ना करते हुए हम नॉर्मली सारे डिस्कशन के साथ में पूरे सब लोग को साथ में लेके चलेंगे। यही कामना है और यही कामना मोदी जी ने भी व्यक्त करी है कि आगे जाने वाले टाइम में हम लोग इस तरीके से उसको शायद वापस कहीं ना कहीं देख सकते हैं कि ये कैसे उभर के नए एक्ट बन के जो भी अभी इसके बाद में एक्ट आएंगे वो किस तरीके से आएंगे, ये देखने वाली बात होगी। तो यहाँ तक ये आपके Farm Laws थे और इसके बारे में जो हमने बात करी, जो भी रिपोर्ट आई है वो आपको बता दी है। So thank you, thank you very much.